Hello my dear student, dear student, I am your science teacher and I am from SVPS Senior Second School, dear student, today is 10 of our science books, so we start our science, let's start what is our today's work Dear student, अब तक हमने हमारा फिक्ट चेप्टर, Materials from the Earth, ये चेप्टर हमारा continue था, पिछले वीडियो में हमने इस चेप्टर को half read किया था, half कहां तक read किया तो वो बार में आपको अच्छे से बताना चाओंगी हमने पढ़ा था, Materials जो खांसी मिलते हमें अर्थ से मिलते, most of Materials जो होते हैं, वो resources होते हैं, natural resources होते हैं, मतलब कि सारे Materials जो हमें अर्थ से मिलते, for example, stone, जिसमें से हमने कुछ expensive stone के बारे में पढ़ा था, for example, diamond, ruby, emerald, ये कुछ expensive stones होते हैं, उसके लाब फिर हमने, marble, graphite, grain, night, इन सब के बारे में बढ़ा था, और जो हमारा लास्ट वीडियो था, उसमें हमें प्ले के बारे में अच्छी से study कि थी, I hope आपको प्ले की जो formation अच्छी से समझ में आयोगी, आज हम आगे की चेप्टर को continue करते हैं, हमने making of play, यानि कि play के use करके हम portrait जो बनाते हैं, उसका ह हमने अच्छी से study किया था, आज हम करेंगे making bricks, यानि clay से हमने portrait बनाना सीखा था, या portrait क्या होती है, वो हमने अच्छी से सीख लिया था, आज हम करेंगे, क्या clay का इस्तमाल करके हम bricks, मिन्स, इंटे कैसे बना सकते हैं, देखिए, clay is also used to make bricks, clay का इस्तमाल है, यानि चीखनी मिट्टी का इस्तमाल इंटे बनाने में किया जाता है, we use bricks to make building and pavements, bricks का इस्तमाल किस में करते हम, buildings बनाने में, पेवमेंट में, रास्ते या फुटफाद बनाने में हम bricks का इस्तमाल करते हैं, bricks are bagged in bricks cleans, bricks जो होती है, इंटे जो होती, इंटे क्या होता है, बट्टी जिसको बोल सकते हैं, उसके अंदर इंको bake किया जाता है, means पकाया जाता है, आगे है, making cement, clay का इस्तमाल करके, हम cement कैसे बना सकते हैं, आप अच्छे से जानते हो, cement क्या होती है, तो वह हम कैसे बना सकते हैं, by using clay, cement is made by mixing clay with a rock called lamestone, cement का इस्तमाल, sorry, clay का इस्तमाल करके, cement बनाई जाती है, कैसे clay के अंदर रोक होती, चटान होती, पत्थर जिसको बोल सकते हैं, जिसे limestone यानि चुना, इन दोनों को मिला के, यानि चीकली मिट्टी और limestone को मिला के, cement बनाई जाती है, then cement is mixed with sand and water, it forms a thick paste like mixture called mortar, और प्ले का इस्तमाल करके, और limestone इस cement बनाई जाती है, और इस cement में पानी और मिट्टी मिला के, sand मिला के, बजरी मिला के, एक पेस्ट बनाई जाता है, पतला पेस्ट बनाई जाता है, जो क्या गलाता है, उसे mortar कहा जाता है, have you seen a mason laying a wall, क्या आपने कभी किसी मिस्त्री को दिवार बनाते हुए देखा है, या द between the bricks and to hold them together, mason क्या करता है, दो इटों की मोटर है, जो गारा पेस्ट होता है, जिसे गारा हम बोलते है, वो लगाता है, और दो जो इटों होती है, उनको एक साथ चिपका निकले, होल्ड करने के लिए, मोटर गारा लगाता है, तो यह क्या था, इतना हमारा हो गया था, clay का क natural resources है, इनके बारे में हम अभी क्या करेंगे, डिटेल में study करेंगे, metals are generally hard and shiny, metals धातु का जाता है, metals को हिंदी में धातु का जाता है, धातु जो होती ज़्यादातर कठोर और चमकदार होती है, some rocks have metals in them, कुछ चटाने ऐसी होती है, जिनके अंदर क्या पाई जाता है, metal या ध में हम पाई जाती यादी पफ़जाती हि इनके अंदर me adalah DE, such rocks are called auras, कुछ ऐसी इनके अंदर ores के नहीं पाई जाता है, कुछ ऐसी होती है, जिनके अंदर ores पाय जाता है, तो जिनके अंदर metals फाय जाता है तो उन्हें ओरस कहा जाता है यानि जिन चट्टानों में metals फाय जाते हैं उनको ओरस कहा जाता है ओरस आर टेकन आउट फ्रों दी अर्थ बाइ डिगिंग deep pipes called mines औरस को अरस को मिट्टी से अर्थ से गहरे ख़दे खोद गी निकाले जाता है और उसके बाद में metals को अलग किया जाता है औरस से अलग किया जाता है कैसे उनको furnace फरनेस का मीन होता है बट्टी एक बड़ा सब बट्टी होती है जिसमें आग होती है उसमें उसको गरम करके मेटल से मेटल्स को अलग किया जाता है a furnace is like a huge oven which can be heated to very high temperature और एक फर्निस क्या होता है एक बड़ा सा ओवन होता है बड़ी सी भटी होती है जिसके अंदर आप बोल सकते हैं बड़ा सा चुला जिसको बोल सकते हैं जिसके अंदर क्या होता है कि जो आयस को होते हैं मेटल्स होते हैं और अरस होते हैं उनको गहरे ताप मान पर उनको गरम किया जाता है दें मेटल्स मेल्ट इन्टो लिक्विट इंसाइड दी फर्नस और इसके बाद में क्या होता है देखिए दी मेटल्स मेल्ट इन्टो लिक्विट इंसाइड दी फर्नस और जो फर्नस होता है यानि बट्टी जो होती है उसके अंदर जो मेट क्या करते हैं, ओरसे मेल्ट ह inquiry जाता है, और जाते हैं लिक्विडक पीकी सिल और की्विड जाती है अजिते हैं, इसें लॉ판 प्लोग ऑऔर जाते हैं, जानल सेफे काल ड़लण ए ऐलावी काल जाती बेल्ड टोनुते हैं पहले तो मेटल को गरम किया जाता है ताकि वह लिक्विड फोर्म में आ जाते हैं तो उसके बाद में थंडा करके बड़े-बड़े ब्लॉक्स या शीट्स बनाई जाती हैं Metals can also be beaten into thin sheets or drawn into very long wires और metals को क्या किया जाता है उसके बाद में जोर-जोर से पटक-पटक के तोड़ा जाता है इन बड़ी-बड़ी sheets को पतले-बदले wires के अंदर convert किया जाता है लंबे-लंबे पतले-बदले wires में इनको बनाए जाता है They can also be molded into various shapes और उसके बाद में उनको अलग-अलग shapes में भी molded यानी convert करना बदला जाता है अब आगे यह हमने पढ़ा metals के बारे में description की metals क्या होते हैं और कैसे हमें मिलते हैं अब यूज पढ़ेंगे हम uses of metals metals के क्या use है some metals we commonly use are iron, aluminum, copper, gold and silver कुछ metals जो होते हैं ज्यादा तर use करते हैं जैसे की iron का हम इस्तमाल करते हैं लोग का इस्तमाल करते हैं उसका इस्तमाल हम कैसे करते हैं और हमारी life में उसका क्या रोला देखिए iron is used to make nails and hammers आयरन का इस्तमाल nails क्या होता है when iron is mixed with carbon we get steel और जब iron के साथ में carbon mix किया जाता है यानि carbon जब iron के साथ में mix किया जाता है तो हमें जो steel जो हमारे एक धातू होती metal होता है वो हमें प्राप्त होता है we use steel to make utensils, railway tracks and machine parts we also use it in buildings और steel के इस्तमाल हम किन चीजों में करते है utencils हमारे जो kitchen के सामान होते हैं बरतन होते हैं उनका इस्तमाल वो जो है वो steel से मिलके बने होते हैं railway tracks जो होते हैं तो आरची से हम बनाते हैं तो उनमें क्या करते हैं आईरेन के इस्तमाल करते हैं यह हमारा किसका यूज़वा है यह हमारा आईरेन का यूज़वा है कि हम आईरेन को किस परकार से हमारी डेली लाइफ में यूज़़व करते हैं Aluminium is a whitish metal and it can be beaten into thin sheet Aluminium जो होता है एक white color जैसा होता है और white color का metal होता है और जिसको जो sheets हमने metal की aluminum की metal होता है उसको जब हम melt करके उसकी sheet बनाते हैं cooling के दवारा उसकी sheet बनाते हैं तो उसको beaten करके है नहीं अच्छे से तोड मरोड के फिर बनाया जाता है Utenses, Lunchboxes, Window Frames, Furniture and Foil are made from Aluminium और अब Aluminium के इस्तमाल कैसे होता है Aluminium के इस्तमाल हम Utenses बरतन बनाने में करते हैं Lunchbox बनाने में करते हैं Window Frames यानि की खिड़की की जो frames होते हैं Furniture इस्तमाल Furniture बनता है Foil यानि जो foil जो होती है Next हमारा है copper जिसका हम डेली लाइफ है Most of them use कर पें देखिए Copper is reddish in color Copper जो होता है एक लाल रंग का होता है लाल इसका जो color होता है वो red color होता है It is used to make electric wires और इसका इस्तमाल जादा कर जो है Most of them copper का इस्तमाल जो है वो electrical wire बनाने में किया जाता है Copper is mixed with other metals to form brass and bronze और उसके अलावा copper के साथ में और material को mix करके और metals को mix करके क्या बनाए जाता है brass यानि पितल, bronze यानि तामबा तो इन copper के अंदर बाकी अगर metals हम mix करते हैं तो उनको mix करने के बाद में पितल और तामबा बनता है Brass is used to make utensils, logs and musical instruments such as trumpets and drums ट्रमपेट लिभी का से हम बनाता है और जो ताले हमारे बनते हैं जो टाले हमें बना सकते हैं musical instruments बनते हैं musical instruments कोन से बना सकते हैं for example trumpet trumpet जो होता है या drums होते हैं ये किस से बने होते हैं ये आके brass यानि पितल से बने होते हैं bronze is used to make bells, coins, medals and parts of musical instruments और ब्राव्ज तांबे का कर सकते हैं तांबे का सांबे का अर प्रिशियस मेटल गॉल्ड और सिल्वर प। मेटल गोल्ड और सिल्वर क्या होते हैं प्रीश काफी कीमती होते हैं और गोल्ड और सिल्वर जो होते हैं प्रीश होते हैं काफी महंगे होते हैं और इनका इस्तमाल हम क्या करते हैं कैसे करते हैं इनका इस्तमाल हम ज्वैलरी बनाने गहले बनाने में करते हैं तो यह क्या थे अभी जो हमने मेटल पड़े थे वह आसानी से तोड़ी नहीं जा सकते हैं अगर हिंदी में इसको बोलते हैं जिसको हम भंगूर बोल सकते हैं जिसको हल्की सी चोट लगने पर तोड़ा जा सकता है जिसमेट भाई हिटेंग अमिक्सर ओफ जैंड में शीलिका लाम एंज और ग्लास का बनता है जो होता है योई बनाए जटा है है यानि heating के दोबारा बनाया जाता है जब इसको heat करतें तो किसको heat करतें Silica, lime and soda इन तीनों को mix करके गरम करके फिर किसका foam बनता है फिर glass का foam बनता है यानि glass बनते हैं Glass is mostry transparent and it can also be a high temperature ग्लाश जो होते है ज्यादतर क्या होते है जिनकी आहर पार देखा जा सकते हैं इट केन आल्सो बिर हाइ टेंप्रेशर और इसको उच तापमान भी वर्दाश्च कर सकता है यह अधिक तापमान भी वर्दाश्च कर सकता है इसलिए ग्लास के इस्तमाल अलग लग वाइट यानि काफ़ी ज्यादा मात्रा में अलग लग वेराइटी की चीज़ें बनाने में किया जाता है कलेट ग्लास इसमेड बाइडिंग सम कलरिंग मैटेरियल्स टू ग्लास मिक्शर और कई बर हमने देख अभी क्या पड़ा था कि ग्लास ज्यादा तर ऑफ होता है ट्रांसपरेंट होते हैं इस नकर भी ग्लास तो मभी किससे बना उता है यहनि coloring materials mix कर देते हैं ताक कि वह colored glass बन जाते हैं अब हैं हमारा आगे uses of glasses Glass का इस्तमाल कहां करते हैं Glass is used to make things such as window pans, bangles and mirrors Glass का इस्तमाल हम window pans यहनि खिड़कियों के जो काच होते हैं उनके बनाने में किया जाता है bangles, चूडिया बनाने में किया जाता है It is used to make cooking vessels for ovens और उसके अलावा cooking vessels होते हैं यहनि खाना पकाने के बरतन होते हैं कौन से जिनको आम oven में रखके खाना पका सकते हैं वह आले cooking vessels होते हैं वह भी किसके बने होते हैं Glass के बने होते हैं Glass is used to make lenses for spectacles and magnifying glasses और उसके अलावा glass के स्तमाल मैगनिफाई शुक्षम दर्शी के जो glass होते हैं उनमें भी किया जाता है और जो चश्मा जो होता है spectacles नि चश्मे उनके जो lens बने होते हैं वो भी किससे बने होते हैं वो भी glass से बने होते हैं इस यूस्त तो मेक लेबाटरी एक्वेमन उसुसके लावा उसके से लेबाटी में के लिएक्वेमन। यहां आज हमारा चैप्टर कम्प्लीट हुआ है आगर फिर भी आपको नहीं समझ में आता है अगर आपको कहीं क्योंड है या कन्फ्यूज है ना लीटिल वीड तो आप कमेंट्स में हमें फूच सकते हूं और अभी हम करेंगे इसके तिक दी करेक्ट औक्षन है कुछ वरक हम इसका कर लेते हैं ताकि आपको करने के लिए मिल जाएं तो देखी फस्ट है हमारा तिक करेक्ट आंसर हमें करेक्ट आंसर को राइट का मार्ग करना है फस्ट क्योंशन है मेटेरियल्स कोन इस रिसोर्स होते है kuonur ृसोर्स कहा जाता द्ब आरपविषिल है गारेक्षट धिक्य को रिखवार्च रिसोर्स से लिते हैं के जी करें सकते हैं वो किया है जिन्कोंट्रेंश के सब्सक्राइब्स हीं ओजवान की लेकिति Arsenium से गईर सनुभ महां कर सकतेमल से एंडंड्स के जो यह आज आपका वर्क हो गया है आज आज आपको क्या करना है आज आपको इस chapter को अच्छे से study करना है जो मैंने आपको अच्छे से सम्झाया और र्यापको इस año से आफ डिल केकरेक्व जो है यह 3 के उशे सा आज आपको अपनी नाट बूक में लिखने है उसके अलावा आपको क्या करना है, आपको यूज ओ then you can ask in comment and share this video like this video and thank you for watching this wonderful video have a nice day thank you so much